जै जोहार नमस्कार तैनिक 36 कर चैनल देख रहे हैं हाप और 36 कर प्रदेश की आज की समस्प्रमुक बड़ी खबरों की सुरवात सरपतम आज की पहली बड़ी खबर के साथ 36 कर के चार चिलो में नए सरकारी कॉलेज खुलने जा रहे हैं और एडमिसन की प्रक्रिया नए तरीके से होगी डीटेल्स हम आपको बताने वाले हैं दरसल उच्च सिक्षा विभाग ने बीते दिन एक नया आदेश चारी करते हुए बताया कि बस्तर संभाग में इस सत्र से अब चार नए सरकारी कॉलेज संचारी थोंगे इन में एडमिसन की प्रक्रिया भी इसी सत्र से सुरू कर दी जाएगी जगतलपुर में मौडल इंग्लिज कॉलेज की सुरुवात हो चुकी है इसके अलावा लोहांडी गुडा, गुर्णागाउं, बीजापूर और नारायनपूर में भी कॉलेज की सुरुवात होने जा रही है राजसरकार ने इन कॉलेजों के सेट अप के लिए मंजूरी भी देती है, इन चार नहे कॉलेजों के लिए 1080 सीट भी अलोट कर दी गई है और जिन पर एडमिसन दिये जाएंगे कॉलेजों में फिलाल बीए विकॉम बीएससी की पढ़ाई होगी और एक एक कॉलेज में 90 सीट प्रती सबजिक अलोट किये जाएंगे इधर जगतलपूर 36 कर में पहली बार सरकारी इंगलिस मीडियम कॉलेज की भी सुरुवात हो रही है अब तक समूचे बस्तर की छात्रों को इंगलिस मीडियम में पढ़ाई के लिए प्राइवेट कॉलेज का रुख करना पढ़ता था मुक्यमंत्री ने बज़र सत्र में खोशना की थी कि वृद्धा विद्वा और जैसे को मिलाकर 22 लाग पिंसन धारियों को 150 रुपए बढ़ेंगे और अब जुलाई से ये बढ़ी हुई रासी मिलने वाली है और अब 500 रुपए तक यहाँ पर पिंसन देखने को मिलने वाली है वृद्धा और विद्वा पिंसन समेट 5 कटेगरी में हर महीने सरकार से पिंसन वाले वालों को 150 रुपए बढ़ कर मिलने लगेंगे और अब ये पिंसन 350 रुपए प्रती महीना है जो अगले महीने से 500 रुपए प्रती माह हो जाएगी सियम भूपेज बगरन ने विधान जबा के बजट सत्र में पिंसन वृद्धे की घोशना की थी जिसका आदेश 3-4 दिन में जारी होगा इन पिंसन धारियों को अप्रिल से लेकर के जून तक 3 महीने का एरियर्स भी दिया जाएगा और इस तरह जुलाई में तक्रीवन 22 लाग पिंसन धारियों के खाते में सीधे 500 रुपए पहुचने वाले हैं समाच कल्यार विभाग ने पिंसन बढ़ाने की प्रक्रिया पूरी कर दी है फाइल वित्वी भाग को भी भेज दी गई है जहां से सेंक्सन मिलने के बाद आदेश चारी कर दिया जाएगा समाच कल्यार विभाग के सचेव भूवने स्यादव के अनुसार बजट सत्र में मुखी मंतरी ने सामाजिक सुरक्षा पैंसन योजना में बृत्थे की थी और इसकी अनुरूब जल्दी 150 रुपए प्रती महा बढ़ी वी रासी के साथ 500 रुपए पैंसन हित्व्याहियों क खाते में भेजती जाएगी 36 गर में कहीं पर बारिज तो कहीं पर लू के जैसे हाला तभी नजर आ रही है और ये च्छाव और धूब जैसे स्थितिया निर्मित हो रही है रायपूर समित कई जिलों में जमाचंब बारिज होई है जबकि सक्ती रायगर और जानकीर में गर्म हवाओं ने लोगों को जुलसा रखा है 36 गर में इंदनों मौनसून आने से पहले कहीं बारिज तो कहीं भी सरगर्मी का तोर चारी है प्रदेश के कई जिलों में लूके जैसे हालात है तो कहीं जमाचंब बारिज हो रही है सक्ती जिले की बात करें तो तापमान 45 डिगर के आसपास है जबकि रायगर में 44 और जानकीर में 43 डिगरी सेल्सेस तापमान रिकॉर्ड किया गया वही राजस्थानी रायपूर समित कई जिलों में दो पहर के बाद समय में जमाचंब बारिज होई है मौसवए ज्यानिक एचपी चल्डर ने बताया है कि रायपूर में होई बारिज स्थानी प्रभाव की वज़़े से होई है वही पिपर जॉय में हुई वारिष जो है मौनसून की वज़से हुई है और इसमें और ज़्यादा देरी हो सकती है 36 गर्में फिलाल गर्मी से कोई राहत के आसार नहीं है मौस्वाइ ग्यानिक के मुताबिक आने वाले दिनों में तापमान बढ़ने के आसार है 19 जून तक गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद भी नहीं है मौनसून की एंट्री भी 24 जून के आसपास होगी बान से पानी नहीं मिल पाने की वज़े से आधा दर्जन से भी ज़्यादा गामों के किसानों ने HDM कारेले का घेराव किया और चुनाव को भीसकार करने की चेतामनी दी जबकि 22 जून को चक्का जाम करने की भी चेतामनी दी गई है मामला राजनान गाओं के डोंगरगर का है जहाँ बुद्वार को HDM दफ्तर में आधा दर्जन से भी ज़्यादा गामों के किसानों ने बांध से पानी की मांग को लेकर धर्ना दिया था और अब अपनी मांगों को मनवाने के लिए किसान तेज धूप में सरक पर ही बैट गए कुछ दिर बाद नायप तहसिलदार विजय साहो ग्यापनले ने पहुचे लेकिन किसानों ने जल संसार्दन विभाग के HDO को बुलाने की मांग पर ही अड़ गए किसानों ने HDM ऑफिस का घेराव भी किया जानकारी के मताबिक तकरीबन आधा दर्जन गावों के लोग पानी के लिए परिशान होते हैं देवकर्टा जुलासे जिसको निगोबान भी कहते हैं जहां से किसानों को पानी नहीं मिल पाने की वज़े से खेतों की सिचाई में भी दिक्कत आती है और ऐसे में जनता कॉंग्रेश 36 कर जोगी पार्टी के प्रदेश कोर कमीटी के सदस्य नमीन अक्रवाल के निथित्यों में देवकर्टा कनहार गाव समित आधा दर्जन गावों के किसान स्टीम काले लगा घिराव करने पहुँचे राजसभा सांसत जो 36 कर आई हुई है इन्होंने कहा कि 36 कर में 500 रुपे में सिलंडर मिलेगा रंजीत रंजन ने कहा कि ये मैनिफेस्टों में सामिल होगा कुल विधान सभा सीट पूछने पर ये भी अपना जवाब नहीं प्रस्तोत कर पाई जो 36 कर में 500 रुपे का सिलंडर देने का बात कर रही है दरसल 36 कर से कॉंग्रिस की राजसभा सांसत रजीत रंजन ने भिलाई पहुच करके बड़ा दावा किया है उन्होंने यदी 36 कर में कॉंग्रिस की सरकार दोबारा बनती है तो यहां लोगों को 500 रुपे में गैस सिलंडर दिया जाएगा यह आने वाले कॉंग्रिस के चुनावी घोशना पत्र में सामिल किया जाएगा राजसभा सांसत रंजीत रंजन ने मीडिया से कहा कि राजस्तान में ग्रहणियों को कॉंग्रिस 550 रुपे घरे लुग गैस सिलंडर दे रही है और इसी तरज पर कॉंग्रिस ने मंत्र प्रदेश के लिए भी खोशना कर दी है वहां कॉंग्रिस की सरकार बनी तो 500 रुपे सिलंडर दिया जाएगा ऐसे में 36 गर राजबी से अचुटात नहीं रहेगा यहां कॉंग्रिस की सरकार दोबारा बनेगी तो यहां ये योजना लागू की जाएगी विलाई में रंजीत रंजन ने सांसत निर्षी से लाल भादूर सास्त्री अस्पताल सुपेला के सामने पावर ब्लॉक लगाने और सीसी रोड निर्मार का भूमी पूजन किया और इस दोरान कॉंग्रिस के कारेकर तक सम्मिलन में भी सिर्कत करी 36 गर में आगामी 26 जून तक के लिए स्कूलों को बन रखने का आदेश जो है जारी हुआ है सीए भूपेज बखेल ने बढ़ती गर्मी और लू की वज़े से ये फैसला किया है 36 गर में सभी सरकारी और निजी स्कूलों को 26 जून 2023 तक के लिए बन करने का नेदेश प्रदेश के मुख्या भूपेज बखेल ने दिये है इस आदेश की वज़े से भी सरकर्मी को बताई गई है प्रदेश के स्कूलों में गर्मी की छोटियों का एलान 15 जून तक के लिए किया गया था लेकिन इस वक्त जो है कई जिलों में गर्म हवाएं और लू के हालात हैं 16 जून से स्कूल खोलने पर स्कूली छात्रों के स्वास्त पर इसका बुरा असर पढ़ सकता था और इसलिए मुख्यमंत्री ने गर्मी की छोटिया बढ़ाने का फैसला किया है राजसासन की ओर से आंसिक संसोधन करते हुए 26 जून तक यानि की कुल मिलाकर 10 दिन एक बार फिर से लेट करके ग्रेस मकालिन अवकास को बढ़ाया किया है 36 गर की सबजी मार्केट में जो है भीसर आग लग गई जिनमें 55 से जादा अधिक दुकाने जल करके खाक हो गई फायर ब्रिगेड ने घंटों मसकत के बाद पर आग पर पाग काबू पाया और लाखों का नुकसान होने की आसंग का जताई गई है 36 गर के बिलासपूर का खबर जहां बुद्वारी बाचार में बीते दिन तड़के एक भीसर आग लग लग जिसमें 55 से अधिक दुकाने और गुम्तिया जल करके खाक हो गई फायर ब्रिगेट की मदद से घंटो प्रहास करने के बाद आग पर काबू पाया गया इस घटना में व्यापारियों को लाखों का नुकसान हुआ है आग जनी के कारणों का पता अभी तक फिलाल नहीं चल पाया है पुलिस इस मामले की जाच कर रही है घटना तोरवा थाना छेत्र की है वहीं बीते दिन अलग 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 चबूतरा बना कर व्यापारियों ने गुम्ति नुमा दुकाने बनाई थी जिनके उपर से छपपर के साथ बोरियों का छच्चा भी बनाय गया था बीते तड़के तकरीवां धाई से तीन बजे के आसपास पुलिस को सूचना मिली कि सबजी मार्केट में आग लग गई है जिसके बाद सूचना मिलते ही ती आई जो थुनेल तिरकी हैं अपनी टीम के साथ मौके पर पहुँचे देखते आग की लप्टे बहुत तेज हो ग बढ़कर 900 रुपय प्रती केरेट पर दाम पहुच चुके हैं तरसल सब्जियों में सबसे ज्यादा पसंद किये जाने वाले टमाटर की कीमतों में बेतहा सब्धित हो गई है ठोक बाजार में टमाटर के दाम 850 से लेकर के 900 रुपय प्रती केरेट तक बहुच गये हैं जब टमाटर के महंगे होने का असर अब होटलोम पर भी दिखने लगा है सलाट से टमाटर कम होने लगे हैं सबजी कारोबारियों का कहना है कि टमाटर की आवक काफी कम हो गई है स्थानी आवक तो बिलकुल नहीं के बरोबर है और पूरी आवक के लिए बैंगलूरू पर भी न ताओं ने संपर्क किया लेकिन मैं कहीं नहीं जाने वाला 36 गड़ में कॉंग्रस ने चुनावी रत्यारियां अपनी तेज कर दी है क्रिसी मंत्री रविंदर चौबे के निवास में कॉंग्रस की बड़ी बैठक संपन हुई जिसमें मुखिया भूपेज बगेल प्रदेश प्रभारी कुमारी सेलजा विधान सभा अध्रक्च चरण दास महंत मंत्री टीयस सेदेव और तामरज़ाज साहू साती पी सी सी चीप वहन मरकाम और मंत्री मुहमद अगबर मौजोद रहे इस बैठक में चुनावी रणनीतियों पर भी चर्चा हुई बैठक के बार मंत्री टीयस सेदेव ने कहा कि विधान सभा चुनाव की तैयारियों पर चर्चा हुई है अगली बैठक 22 जून को हो सकती है ओपरेशन लोटस पर कहा कि कई पार्टी के लोगों ने मुझसे संपर किया लेगिन मैं कॉंग्रेस को छोड़ कर भाजपा या किसी दूसरी पार्टी में कता ही नहीं जाने वाला पीसेसी चीफ ने कहा कि चुनावी रणनीतियों पर भी चर्चा हुई है हमारे नेता बड़े खुब बूत तक जाएंगे और एक एक बैठग जो है 22 जून को संपन होगी एक और बैठग जहां भाजपा का ओपरेशन लोटस शतीज कर में सफल नहीं होने की बात पीसीसी चीफ ने कही जै सिया राम और जै हनुमान की गुन से सनातनियों ने रिवर व्यू चौपाटी में हनुमान चालिसा का पाठ किया बजन कीतन और भक्ति मैं गीतों की पेसकस की गई बिलासपुर में बीती रात को सनातनियों ने हनुमान चालिसा का पाठ किया और यहां रिवर्वियू रोड में आयोजीत इस कारेकर में बड़ी संख्या में सध्धालू सामिल हुए भक्ति मैं माहौल के मात्यम से हनुमान चालिसा का पार्ट किया गया साथी संगीत में भक्ति मैं आनन लोगों ने लिया इसके लावा बात करें तो हिंदू सनातनियों के मात्यम से टीम हिसोरी जो म्यूजिकल ग्रूप ने दी आमतोर पर ये वर्वियू चौप पार्टी लोगों के मनुरंजन और घूमने के लिए गुलजार होता है लेकिन बीती रात यहां भक्ति मैं माहौल नजराया हनुमान दर्बार की जोती जला करके भक्ती भाव के साथ फूजा अर्चना और संगीत में प्रस्तोती चल रही थी और इस दोरान भक्तों ने हनुमान चालिसा का पार्ट किया गायकों ने दुनिया रचने वाले को भगवान कहते हैं जैसे भजनों का गुर्गान करके भक्ती रस बिखेरता नजर आए इस कारेकम के आयोजकों ने कहा कि सभी को नित प्रति दिन हनुमान चालिसा कापाट अवस्य करना चाहिए 36 गर में बीजेपी को निसात समाज पार्टी का साथ मिल गया है क्योंकि यूपी की तर्जपर 36 कर में भी भाजपा अब चुनाव जो है साथ मिलकर नरने वाली है दरसल बात करें तो निसात समाज पार्टी के राष्टे अध्यक्ष संजय निसात ने बिलासपुर में बड़ा बयान जारी करते वे कहा है कि जिस तरह से उत्तर प्रिदेश में पार्टी ने भाजपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ी और कॉंग्विस को सबक सिखाया उसी तरह 36 कर विधान सभा में भी पार्टी बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ेगी समाज के लोगों को एक जूट करने के लिए पार्टी की तैयारी चल रही है इसी कड़ी में निसात समाज का सम्मेलन हुआ जिसमें बड़ी संक्या में लोगों ने बढ़ चरकर हिस्स लिया राज में विधान सभा चुनाव को लेकर अब कुछी महीने का वक्त बचा है और ऐसे में राष्टे दलों के साथ साथ छेतरी दल भी पूरी ताकत के साथ जनता के बीच अपनी आवाज बुलन करने का प्रयास कर रहे हैं अलग-अलग पार्टी के लोग जनता को अपने पक्ष में लाने और संगठन को मजबूर करने की कवायद में जुटे हुए हैं 36 गर में आगामे इलेक्शन्स को लेकर मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल बिलासपुर से चुनावी संकनात करने वाले हैं और रैली में तक्रीबन एक लाग कारेकर्टा के जुटने की बात कही जा रही है आगामी 2 जुलाई को बिलासपुर में होने वाले महारैली में डिले के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल पंजाब के मुख्यमंतरी भगवन्तमान के साथ ही प्रदेश भर से तक्रीबन एक लाग कारेकर्टा सामिल होंगे जाजगिर में आयोजीत प्रसवार्ता में आमादमी पार्टी के वरिष्ट प्रदेश उपाध्यक्ष आनन प्रकास मेरी ने कहा कि महारैली को सफल बनाने के लिए योध्धस्तर पर तयारी चल रही है पार्टी के कारेकर्टा गाम गाम जाकर एक एक घर पहुँच रहे हैं और नियंतरन पत्र देख करके पंजाब में आपमादी पार्टी के सरकार की योजनाओ और नीतियों से आम जनता को विस्तार से बताय जा रहा है इस दोरान मेरी ने राज्य सरकार पर जिमकर निसाना साधा उन्होंने कहा कि भूपेश सरकार ने 36 गड़ को ब्रहस्टाचार का गड़ बना दिया है अन्तिम खबर जहां साउथ इंडियन वोटर्स को लुभाने विधायक और पूरो मंत्री जुटे हुए हैं देविंद्र यादव और प्रेम प्रकास पांडे समरालू कारिक्रा में पहुचकर लोगों से मुलाकात करते इन दिनों नचरा रहे हैं 37 गर में विधान सभा चुनाफ और अब मात्र 6 महीने ही बचे हैं ऐसे में दोनों ही पार्टी की नेता वोटर्स को लुभाने जुट गए हैं विलाई नगर विधायक देविंद्र यादव और पूरो मंत्री प्रेम प्रकास पांडे दोनों ही लुंगी पहन कर इस समय आंधर प्रदेश के अपकुपली गाह में हैं विलाई में दक्षिर भारतिय वोट बैंक को साधने के लिए दोनों नेता आंधर समाच की देवी की पूजा करने के लिए समरालू कारिक्रम में सामिल हुए आपको बता दे कि विलाई में जब स्टील प्लांट यानि बियस पी की स्थापना हुई थी तो आंधर प्रदेश के पलासा मंडल अंतरगत सिर्सा कुल जिले से बड़ी संक्या में दक्षिर भारतिय लोग आए और यहां नौकरी करने लगे रेटायर होने के बाद काफी लोग अपने मोल स्थान लोट गए लेकिन बहुत से लोग यहीं बस गए और सिर्सा कुलातियक कोपले गाउ में हर साल समरालू कारिक्रम आयोजित किया जाता है और यहां बड़ी दूमधाम से पूजा अरचना की जाती है कारिक्रम में हर साल बड़ी संक्या में आंत्रफासी जाते हैं खेल दोस्तों खबरों में लगातार अपडेट रहने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि प्रति दिन महत्तपूल खबरे लगातार अपडेट 36 गर समाचार हम आप तक पहुचा सके